भारत पर ब्रिटिश आधिपत्य को लेकर किस प्रकार अंग्रेज़ों ने भारत पर आधिपत्य किया, सबसे पहले अपन ने बंगाल के बारे में देखा, जिसमें प्लासी, बक्सर, इलाहाबाद की संधि इत्यादि के बारे में अपन ने देखा। इसके बाद में मराठों के साथ उनका संघर्ष कैसे रहा, कितने युद्ध लड़े, उसके साथ तीन युद्ध लड़े और मराठों के साथ उनकी क्या संघर्ष किस प्रकार हुआ और उसके क्या परिणाम निकले, उसके बारे में अपन ने पूर्व वीडियो में देखा है। इस वीडियो में अपन अंग्रेजों के साथ मैसूर के संघर्ष का वर्णन करेंगे। देखेंगे कि आंग्ल मैसूर संघर्ष में कितने युद्ध लड़े। तो अंग्रेजों ने मैसूर के साथ संघर्ष में चार प्रमुख युद्धों का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। चलिए शुरू करते हैं। मैसूर की राजधानी श्रीरंगपट्टनम थी। वाडियार वंश के चिक्का राजा का शासन था, जिसे अपदस्थ कर हैदर अली ने अपनी सत्ता स्थापित की थी। हैदर अली ने फ्रांसीसियों की सहायता से डिंडीगुल में शस्त्रागार स्थापित करवाया था। हैदर अली जो हैं वो ब्रिटिश लोगों से घृणा करते थे और फ्रांसीसियों की सहायता में विश्वास रखते थे। फ्रांसीसी अंग्रेजों के जन्मजात शत्रु थे। इसी क्रम में पहला आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ सड़सठ से गुणंतर में। अप्रैल सत्रह सौ सड़सठ में निजाम मराठे व अंग्रेजों ने मिलकर हैदर अली पर आक्रमण कर दिया। किस किस ने? निजाम ने, मराठों ने और अंग्रेजों ने मिलकर हैदर अली पर आक्रमण किया, परंतु कुछ समय बाद ही निजाम हैदर अली की ओर आ गया। तो पहले युद्ध में, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में निजाम जो है वो दोनों तरफ से लड़ते हैं, पहले अंग्रेजों की तरफ से लड़ते हैं और बाद में हैदर अली की तरफ से लड़ते हैं। मार्च सत्रह सौ उनहत्तर तक हैदर अली की सेनाएं मद्रास तक जा पहुंची। अंग्रेजों ने व्यवस्था में 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास की संधि की। अर्थात प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ सड़सठ में शुरू हुआ, 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास की संधि द्वारा इसकी समाप्ति होती है। यह एक प्रतिरक्षात्मक संधि थी जिसमें दोनों पक्षों ने एक दूसरे के जीते क्षेत्र लौटा दिए, परंतु हैदर अली ने करूर नहीं लौटाया। चार युद्धों में दूसरा युद्ध जो है वो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध है 1780 से चौरासी के मध्य। अंग्रेजों ने माहे नामक एक फ्रांसीसी बस्ती पर आक्रमण कर लिया, जिस पर हैदर अली अपना अधिकार समझता था।
उसी समय अमेरिका में स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, सत्रह सौ के लगभग, आपको पता है। हैदर अली और निजाम और मराठे, ये तीनों एक तरफ होते हैं और अंग्रेज एक तरफ होते हैं। हैदर अली कर्नल बेली को हराकर अर्काट जीत लेता है। इसके बाद पोर्टोनोवा के युद्ध में आयरकूट से हैदर अली परास्त होता है नवंबर सत्रह सौ इक्यासी में। अगले वर्ष हैदर अली ने कर्नल ब्रेथवेट को हराकर बंदी बना लिया। युद्ध के दौरान ही हैदर अली की मृत्यु हो जाती है और अब उनका पुत्र टीपू सुल्तान ने मोर्चा संभाला। दोनों पक्षों के बीच सत्रह सौ चौरासी में मंगलोर की संधि हो जाती है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति होती है मद्रास की संधि से और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति होती है मंगलोर की संधि से। वॉरेन हेस्टिंग्स गवर्नर जनरल ने इस संधि के बाद कहा था कि लॉर्ड मैकार्टनी कैसा आदमी है, मैं अभी भी विश्वास करता हूं कि यह संधि के बावजूद कर्नाटक को खो देगा। मैकार्टनी मद्रास का गवर्नर था उस समय। आयरकूट की मृत्यु हो जाने पर मैथ्यून नया अंग्रेज सेनापति बनाया जाता है। पहला आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति होती है मद्रास की संधि से। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की शुरुआत, अंत होता है मंगलोर की संधि से। अब तीसरा युद्ध जो है वो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ नब्बे से बानवे, दो साल तक। होता क्या है कि त्रावणकोर के राजा ने डचों से कोचीन रियासत में स्थित जयकोटे व क्रेगानूर खरीदने का प्रयास किया, जिस पर टीपू अपना अधिकार समझता था। अंग्रेजों ने त्रावणकोर का पक्ष लिया। अब अंग्रेज, निजाम और मराठे और उधर टीपू सुल्तान है। प्रारंभ में मीडोज मद्रास का गवर्नर जो है वो पराजित होता है तथा कॉर्नवालिस को भी पीछे हटना पड़ता है। टीपू निर्णायक रूप से पराजित हो गया। मार्च सत्रह सौ बानवे में श्रीरंगपट्टम की संधि करनी पड़ी उनको। टीपू का आधा राज्य और तीन करोड़ रुपए क्षतिपूर्ति में देनी पड़ी और अपने दो पुत्रों को बंधक रखना पड़ा। अंग्रेजों को बारामहल, डिंडीगुल व मालाबार मिला। मराठों को तुंगभद्रा के उत्तर का भाग मिला और निजाम को पेनार व कृष्णा नदी के बीच का भाग मिला।
चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, टीपू पर फ्रांसीसियों के साथ मिलकर षड्यंत्र रचने का आरोप लगाकर वेलेजली ने आक्रमण कर दिया और टीपू सुल्तान बहादुरी पूर्वक लड़ता हुआ मारा गया। वाडियार वंश का एक बालक गद्दी पर बैठाकर मैसूर पर सहायक संधि थोप दी गई। है, ये युद्ध होता है 1799 में। टीपू पर सक्रिय विदेश नीति का पालन किया तथा उसके तहत तुर्की, मिस्र व फ्रांस के साथ पत्र व्यवहार किया। टीपू सुल्तान ही वह व्यक्ति था जिसने नया कैलेंडर व नापतोल की नई प्रणाली लागू की। जैकोबिन क्लब का सदस्य बना। श्रीरंगपट्टम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया। श्रृंगेरी के शारदा मंदिर की मरम्मत के लिए सहायता भी उन्होंने दी। तो इससे सिद्ध होता है कि टीपू सुल्तान एक धर्मनिरपेक्ष शासक था। हैदर अली ने अंग्रेजों की नौसेना पर कहा था कि अनेक बेलियों व ब्रेथवेटों की पराजय से अंग्रेज नष्ट नहीं किए जा सकते। मैं उसकी स्थल शक्ति को नष्ट कर सकता हूँ, परंतु समुद्र को नहीं सुखा सकता। तो ये कथन है हैदर अली का अंग्रेजों की नौसेना के प्रति कहा था कि अनेक बेलियों ब्रेथवेटों की पराजय से अंग्रेज नष्ट नहीं किए जा सकते। मैं उसकी स्थल शक्ति को नष्ट कर सकता हूँ, परंतु समुद्र को नहीं सुखा सकता। इस प्रकार मराठों और मैसूर के मध्य क्या घटनाक्रम घटित हुई वो इस छोटे से वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया गया है। Thank you for watching.